अब फिर निग्स टॉपिक टॉपिक का नाम है इसमें चार चीजे होती हैं बिटा फ्रेस्ट इस इंप्लिकेशन इस इंप्लिकेशन को कर सकते हैं इनवर्स कर सकते हैं और चौथा सबसे पहले अगर आपका कोई एक्स्प्रेशन या फॉर्मलाइस फॉर्म में होता है इसको आप क्या बोलते हो इंप्लाइस इंप्लिकेशन है ना यही बोलते हो ना स्क्वाब एक मिनट और वेट करते हैं स्टूर्ण्स आर जॉइनिंग फिर कंडिन्यू करते हैं इसको आप इंप्लाइस इंप्लिकेशन बोलते हो ना इसी की फर्दर अगर अपने कन्वर्स करना हो प्रिमाइस है यह कंड्यूजन है इसका अपने अगर कंड्यूजन करना हो आप बस कंड्यूजन में क्या होगा जो आपका कंड्यूजन है वह प्रिमाइस बन जाएगा जो प्रिमाइस है वह कंड्यूजन बन जाएगा इस एक्सप्रेशन का इस फॉर्मले का करना हुँ इसका इसका तो दोनों साइड आपने डाल देना बस इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं और अगर आपने कॉंट्रा पॉजटिव करना है तो आप कनवर्स और इनवर्स दोनों परफॉर्म करते हो मतलब निगेशन भी लगाते हो और पॉजिशन स्वाप भी करते हो आप निगेशन क्यूंप्लाइस निगेशन भी यह तीन जीते याद रखना कोई भी आपको इंप् इनवर्स पॉजिशन वही रहेगी लेकिन निगेशन लगा देंगे दून अब्सार और कॉंट्रा पॉजिटिव पॉजिशन भी चैंज और निगेशन भी साथ में लग जाएगा इस टोपके लिएस सर्थ करें आगे तो एक और चीज जो यहां पर नूट करने वाली है कि अगर आपकी इंप्लेगेशन कि जो टूट वैलिव आएगी ना वो सेम होगी कॉंट्रा पॉजिटिव के अतलब यह अगर इंप्लेगेशन ट्रू है तो कॉंट्रा पॉजिटिव भी ट्रू होगा इंप्लेगेशन फॉल्स होगी तो कॉंट्रा पॉजिटिव भी फॉल्स होगा और इन्वर्स और कन्वर्स भी इनकी टूट वैल्यू भी डेफिनिटली सेम आएंगी यह ट्रू तो यह भी ट्रू यह फॉल्स तो यह भी फॉल्स है और इनकी आपस में हो सकता आ है सेम भी आजए हो सकता है डिया तर्फिनेटली इक्वाइंट होती है implication और कॉंट्रा पॉजेटिव कि ट्ली उस वेल्ईू कनवर्ज और इन वर्स जांट टूके कोई यहां तक डाउट फिर कुशिन करते हैं इसके अब कोई डाउट है तो बूच लो पहले यह यह मैं बस यह कह रहा हूं कि यह आपका इंप्लिकेशन है सब्सक्राइब कुछ आती है लेट से ट्रू आती है अगर इसका कॉंट्रापॉदेव गरता हूं जो कि यह स्टेट्मेंट लेकर देगा मेरे को अगर यह फॉल्ड आती है इसकी ट्रूथ वैलिव फॉल्ड आएगी मतलब इनकी ट्रूथ वैलिव सेम होगी कॉंट्रापॉदेव और इंप्लिकेशन के फॉर्मले का जब आप प् कोशन करें तो सिंपल साइक कोशन है आपका उसे पहले 15 कोशन हम लास्ट में करेंगे चलो 16 इंवर्स शुरू किया है तो आपको कुशन दिया हुए सब्सक्राइब करने के लिए इंप्लिकेशन होनी जरूरी है तो सिर्फ इस इफ दैन वाले स्टेट्मेंट पर ही आपके कनवर्स इंवर्स और कॉंट्रापॉजटिव आ सकते हैं तो क्योंकि आपके इंप्लिकेशन होगी तभी उससे कनवर्स और इंवर्स बनाएंगे तो बताओ कैसे करें शुरू कैसे करें सिंपल सी मैंने आपको चीज बताई है एक पाउंट स्टेट्मेंट से पहले हम क्या लिखते हैं कुछ लेट करते हैं या सब्सक्राइब को पी और दूसे स्टेट्मेंट सो श्याओ जीए को ओके लेट पी पी क्या है आपकी 4x-2 is equal to 10 क्यूँ क्यूँ है आपकी x is equal to 3 ठीक है तो यह आपकी इंप्लिकेशन आप यह जो बनाई है इसने इंप्लिकेशन आपकी क्या आएगी पी इंपलाइज क्यों क्यों तो यह इंप्लिकेशन आगई अब इसके साइन आट करो पहले कनवर्स क्या आएगा सब्सक्राइज में तो सब्सक्राइजुथ क्यों एक मतलब क्या होगा अब इन वर्स क्या होगा और इंपली कि देखना ठीक है गलती से कंवर्ण ना देख्डेन की उपद ने ये यह यही देखना नीघेशन पी म्लाइज नीघेशन क्यों क्या स्टेमन बनेगी थे इंट क्यों नाट आएगा If 4x-2 4x-2 then x is not 4x-2 and last Contra-Positive Negation Q implies Negation P Negation Q implies Negation यह बड़ा सिंपल से कुशन है कोई डिफिकल्टी नहीं किसी को बच्छे पूछना हो वह पूछ लो मेरे से अगला कुशन करें कोई डाउ तो नहीं अगला कुशन करें यह सब्सक्राइब ना रोल नंबर थर्टीन अफ बीसी ए इसी प्रेजन शिक्स्टीन बीसी ए रोल नाइन बीसी इए टी इसने प्रेज यह स्टेट चंवर्स एंड कॉंट्रा पॉजटिव एंफ इंप्लिकेशन इफ तुडे इस थर्सडे इडन आइव ड्रेज तुडे दिवारा दिखता हूं इफ तुडें इस थर्जडे थर्जडे देन आई है रेस्ट टुडें ठीक है अब्यस्लिए पूर सेट आफ ग्रामर बट जो गुशन दिया है वही हमने लिख दिया है बताओ वैटे रूलमा नाइन किसे शुरू करें लेट थी हम तुडे इस थर्सडे याजन ए दियू कियोगा आलाव को तुडे wait कोई निया आगे फिर आगे स्टुन पोलता है रोल नमबर थ्री ऑफ पीसी एफ फॉर पीसी एफ पीसी एफ नमबर सेवंटीन ऑफ पीसी एफ सेवंटीन रोल नमबर नाइन रोल नमबर फीसी एफ ट्वेंटीन रोल नमबर फीसी एफ थर्टीटू रोल नमबर फीसी एफ प्रेश्ट की क्या है बनाएंगा बिपले इसका फॉर्मूला गया बनाहिए इसका फॉर्मूला बनाना है पिटा रोल टीन हूँ इक्विलेंस अच्छे इंपलाइज इंपलाइज होगा यह इफ और दैन है ओनली इफ नहीं है ठीक है ओनली इफ होता है तब एक्विलेंस आता है ओके ओके रूल नमबर ट्वेंटी एट अबीसी एगा रॉल नमबर वान भीजिए अगा रॉल नमबर इलेवन भीजिए अग्यासर बोलो वेड़ा इसका कनवर्स कि आएगा इफ आई है वार रेस्ट तोडे देन तोडे इस द्रस्टे रेशन पहले बोलो कनवर्स का एक्प्रेशन कि आएगा पी इम्पलाइस क्यू पी इम्पलाइस क्यू प्लिकेशन है बिटा सर्क्यू इम्पलाइस पी ओनाया क्यू इम्पलाइस पी और आपने जो बोला वो ठीक था इफ आई हैव रेस्ट तोडेशन कोई स्टेप काटना नहीं है तोडेस्ट आप देशन है तो देशन कोई ध सब्सक्र व से रोल नंबर सेवन आफ आइटी रोल नंबर वान आफ बीसी आइटी फिफ्टीन आफ बीसी रोल नंबर फिफ्टीन यह सिफ्टीन जैस बचे इन वर्स क्या होगा इसका मैं इसका ने रोल नकूल को तरने निगेशन पी इंप्ला से निगेशन क्यों आपिव तोड़े इस नोप थर्स्टे एंग्धन शाय थाइड दोडेस्टीन यह स्थ्क्सटी एप्टैस्टीन ग्में टॉट इस नौट्टेस्टेस्टेस्ट ऐसें सथ्क्षेश सबस्टर पोई कि टूल बुद०ु और सब्सक्राइब करेंगर करेंगर देघर में आप डरुट्ट्ट्राइब करेंग यू नहीं है कि एक कांटर पॉटिटिफ किया यह गाँ से निगेंशन क्यू इंप्लाइं गेंशन पी स्टेटमेंट क्या बनेगी इफ I have not rest today I will or I have then it is not today is not then today is not Thursday ठेक है if I don't don't have rest today then it is not Thursday and today is not Thursday अगला कुशन देखते हैं तो यह सिंपल से कुशन है और नेक्स कुशन है आपका है सिंप्लिफाई करना है इसको सिंप्लिफाई ठीक है और सॉल्व नहीं करना है सिंप्लिफाई करना है निगेशन फी इंप्लाइज निगेशन कियो इसको सिंपलिफाई करना है इस आप करोगे लॉस को यूस करके कुछ आपकी इडेंटिटीज चिब मैंने वोजिन बताई थी यूस करके इडेंटिटीज यह वाली इंपलाइज क्यों निगेशन पीटिजंग्शन को आपै कि एि... एक एक आपाए थी एक एक खबताय थी! एक आप आपै कुएुू। एक बotionका है न نफ एक टाप сильно खंधए 다टा सब्सकाँ। तो एक मैं करके दिता हूं आपको सिंप्लिफाइब और वेसली इस इंप्लिफाइब का मतलब है यह वाले ओपरेटर यह वाले कनेक्टिव दिया तो यह इंपलाइज वाला है इसको हटाना है तो इसको हटाने के लिए हम यह यूज कर सकते हैं यह वाला तो जब हम इसको हटाते हैं तो जो प्रिमाइस होती है उसके साथ निगेशन आजाता है तो यहाँ पर प्रसाइस पहले ही निगेशन है निगेशन औप इसकी जगापे डेशंग्शन और कन्क्लिवजन ऐसे क्याशन आजाता है कřे अनव फार्म यह को देखो आराम से जो परनी बली टार्म होगी उसके साथ यह मेरी पहले वली टार्म थी कैसे से साथ मैंने ना पीस पेम सा सब दिया यह दीज डूसरी बली टारम ते तो मैं तो म statements is a रही है अब यह आपका कौन सा लौ है compliment involution involution law double negation law using involution law double negation law double double negation तो पी डिस्जंक्शन निगेशन क्यों आप कौन सा लो लगाए डबन निगेशन लो यह होता है आपका ठीक है आप कौन सा लो लगाए यूजिंग यूजिंग अजय हो लो को यह हो आपकाए डीक्शन लो धीक्या है एकक्षाल नेक्षाम्य गिए हुआ। कि değişe आ जाता है और उल्टा हो जाता है तो अब एसे में लाइसे के साथ भी नीकेशन आ जाएगा तो नीगी शुन पी चुंटमीघ की कि तो नीजलन है लोगा अगें इन वालूशेन लॉट हैसे खैके हुआ कि निगेशन और निगेशन कैंसल आउट हो गए क्या आया निगेशन पी यहां पर क्यों यह आपका फाइनल कि इस टोके कि समझ में है सारा सिंप्लिफाइ कैसे करना है आपको लॉज लगाने दुबारा करवाद हूं यह देखो आपको एक्सप्रेशन यह दिया हुआ था इसको सिंप्लिफाइ करने को बोला गया था एक्सप्रेशन में पढ़ा देता हूं निगेशन ब्रैकेट के अंदर निगेशन पी इंप्लाइज निगेशन की और सिंप्लिफाइज का मतलब होता है कि सिर्फ निगेशन कंजंक्शन इस फर्म में आपको अपना expression लिखना है मतलब implies भी नहीं आए और ये भी ना आए ठीक है और obviously जितना हो सके उतना simple form में हो तो हम laws use कर रहे हैं जितना simple form में मतलब छोटे से चोटे form में हो तो हम laws use कर सकते हैं और identities कर सकते हैं यह identity कुछ तीन मैंने यहां पर लिख दी हैं इसको बच्छे याद कर लो आप और obviously और भी identities हैं जो next chapter में अभी मैं उनको reveal नहीं कर रहा हूं क्योंकि वह confusion अभी अपकी और बढ़ाएंगी तो फिलहाल आप इन तीन को याद रखो और laws को याद रखो that's it तो obviously P implies Q को यूज कर सकते हैं यह negation P और disjunction Q होता है तो पहली वरी टर्म के साथ negation आ जाता है यह भी वैसी है पहली वरी टर्म के साथ आप negation डाल देना है हमने तो इसे को negation negation P दूसरी वरी टर्म के साथ कुछ नहीं करना है अगया है अब यह देखो यह negation negation है तो यहाँ पर हम double negation law लगा सकते हैं जिसको वह लगा सकते हैं दोनों दोनों negation cancel out और आपका true form आ जाएगी तो यह देखवा गई फिर आप होल के उपर negation है तो यहाँ पर हम डी मॉर्गन लोगा सकते हैं डी मॉर्गन दो में क्या होता है निगेशन आपका अंदर चले जाता है और बीच वाला साइन जो है वो चेंज हो जाता है कंजंग्शन हो जाता है यहाँ पर डिस जंग्शन था तो कंजंग्शन हो गया है यह निगेशन आपका पी के साथ भी लग गया ठीक है निगेशन पी और यह निगेशन आपका निगेशन की के साथ भी लग गया तो फिर अगें डबल नि इसके आगे कोई simplification नहीं हो सकती है इस डूसरा और दीसरा कुछन अटेंप्ट करना अगर नहीं निकलता है कोई जो है वो खतम हो चुकी है अगर इन में से कोई भी आपका कुछन सॉल्ब नहीं होता है तो कल हम सॉल्फ करेंगे उसको ठीक है है ट्राइब करना वैसे सारे सॉल्फ हो जाएंगे आपसे क्योंकि आपके कॉंसेप्ट सब क्लियर हो चुकी है अपके सारे कुछन सॉल्फ हो जाएंगे कि अगला अगला देखें एक्सराइस कोईशन तो उसको समझ हो पहले अगला आपका टॉपिक है आर्गिमेंट आर्गिमेंट अपको कोशन आएंगे आपको एक आर्गिमेंट दीर होगी और पुछा गया होगे यह वैलड है जै नहीं कि वैलिट और नॉट ठीक है तो सबसे पहले हम आर्गिमेंट समझते हैं आर्गिमेंट क्या होता है आर्गिमेंट में आपको पहले बहुत सारी स्टेटमेंट्स दी होंगी आपको ना कहा कहा होगा कि स्टेटमेंट वान है कोई भी स्टेटमेंट हो सकती है फिर आपको किया गया हो सकता है कि statement 2 है फिर आपको कहा गया होगा कि statement 3 है ठेक है कितनी भी statement हो सकती है 1,2,3,4,5,6,7,8 Any number of statement can occur Normally 2 य해 3 होती है और यह compound statement होंगी सारी की सारी ठेक है compound भी हो सकती है Simple भी कोई हो सकती है compound और simple ठेक है तो मैंने आपको बोला कि एक statement आपको दिए होगी कि ये ड्रू है, दूसरी statement भी दिए होगी, बोला गया होगा कि ये बी ट्रू है, अगर तो तो अगर वो कहता है कि statement 1, जितनी भी दी हुई है अगर यह सारी आपकी है ट्रू तो आपकी एक और कंक्लूजन होगी कंक्लूजन वाली स्टेटमेंट होगी वह हो जाएगी ठीक है वह भी ट्रू हो जाएगी मतलब जितनी भी आपको स्टेटमेंट दी हुई है यह वाली इनको बोलते हैं प्रिमाइस स्टेटमेंट प्रिमाइस तो वह कह रहा है कि प्रिमाइस में अगर जितनी भी स्टेटमेंट दी हुई है यह सारी ट्रू हो जाती है अगर तो कंक्लूजन भी आपकी ट्रू ही होगी लेटा सपोज आपको प्रमाई स्रेट्मट्ट यह दी ऊई हैं उनको पी वान पी टू मि थि बोलते हैं एगर यह सारी स्ट इस्टाली स्ट्ट्मण्ट तो हम कर सकते हैं कि हमरी üç इसको हम स्ट्रीटमन। को बोलते हैं चैपिटल और यह है इसको बोलते हैं टानस्टाइल ठीक है इस अपरेटर को बोलते हैं टानस्टाइल इसका कोई यूज नहीं है बस definition के लिए काम में आएगा आपको ठीक है टानस्टाइल प्रूफ करने में कोई इसका रूल नहीं है सिंबल सी बात है कि प्रिमाइस में जितनी भी स्टेटमेंट इसने दी हुई है अगर उनकी वेल्यू ट्रू है तो कंक्लूजन भी ट्रू है यह हमारा में मोट्टो है आर्गुमेंट का अब आर्गुमेंट ऐसे ही करते हो ना कि मेरा यह एक पॉइंट है मेरा यह दूसरा को देता हूं और इंस्टेंस आपने एक मुबाइल फोन लेना है तो आप अर्गुमेंट क्या देते हो कि यह स्मार्ट फोन मेरी स्टडी के लिए जरूरी है ठीक है इसमें बहुत सारे स्टडी एप्स हैं तीसरा यह बजट फोन है चौत था इसके फीचर्स बहुत अच्छ अब्यूसली वैलिट नॉट वैलिट इट्स अप्टू दा इवैलुएटर पर अर्गुमेंट हम ऐसे करते हैं तीन जार पॉइंट देते हैं और इसके बाद बताते हैं कि यह हमारी एक इलूजन है कि यह चीज इसलिए हो जाने चाहिए है राइट गॉट दा पॉइंट बचे आर्गुमेंट क्या होती है ठीक है और जो चीज आप जो आप कारण बताते हो उनको बोलते हैं प्रिमाइस और जो जिस चीज़ को आप सिद्ध करने की कोशिश करते हो इसको बोलते हैं कंक्लूजन इस टोके डेफिनेशन क्लियर है मेटा सभी को तो आर्गुमेंट क्या है आर्गुमेंट इस टेटमेंट अब्यस्टी कंपाउंट स्टेटमेंट इन विच वी गेव एन नंबर ओफ प्रिमाइस स्टेटमेंट ठीक है तो असर्ट देट आर कंव्यूजन इस अब्टेइंड फ्रॉम दीज प्रिमाइस ठीक है मतलब मेरी प्रिमाइस की स्टेटमेंट जो है वो एक और स्टेटमेंट देती है जिसको हम कंव्यूजन बोलते हैं चल्क है मिलक मिलके यह प्रिमाइस की जितनी स्टेटमेंट आएं मिलके एक कंव्यूजन के स्टेटमेंट देती है एक। आर्गुमेंट इस स्टेटमेंट कंपाउंड स्टेटमेंट अब्यस्टी इन विच दियार और एन नंबर ऑफ प्रमाइसेज डेट अल्टुगेधर ठीक है गेव बर्थ तु अनधर स्टेटमेंट कॉल्ड देंक्ल्यूजिन इदे दोकी डैफिनेशन भी यहने आपको सिंपल सिंटेंस में बोल दिया इसका बनाना है इसका आगे मूँव करेंग आप आप जो आपके सॉल्व करने वाले कोशन में आपको बस सिंपल सी एक आर्गुमेंट दियोगी तेक है और आर्गुमेंट ओब्यस्ली इन संटेंशिल फॉर्म जैसे मैंने अभी संटेंस बोला था ना एक मोबाइल फॉन को लेके तो संटेंस में यह आपको एक आर्गुमेंट दियोगी तो आप प्रूफ कैसे करना है या find कैसे करना है कि argument आपकी valid है या invalid है ये कैसे find out करना है तो बड़ी simple जी बात है आपको जितनी भी premises दी होंगी प्रिमाइस वाली आपकी statement होंगी आपने उसका सभी के क्या बनाने है फॉर्मुले बनाने है ये expression बनाने है जो वर्ड भी आप यूज करते हों ठीक है फॉर्मुला बनाना है आपको सभी का तो लेट से आपकी तीन statement थी तीन प्रिमाइस की statement थी तीन प्रिमाइस थी पी वन पी टू और पी थी और अब्यस्टी आर्गिमेंट में आपको conclusion भी दिया होगा साथ में तभी तो आर्गिमेंट होगी न कि क्या आप सिद्ध करना चाते हो क्या conclude करना चाते हो उसको आप पी बोल दो अगर आप complexity हटाना चाते हो उसको आप पी त्री और conclusion को आप Capital P या Capital Q बोल दो और यह जो वेरियेबल हम यूज कर रहे ना यह आपकी मर्जी है आप चाहे तो इसको भी पी क्यू आर और conclusion को आप ऐसे ले लो कोई फर्क नहीं बढ़ता इसे टोके यह टोके यह टोके यह बोलूंगा कि आप पी वन पी टो पी थ्री ही यूज करो और इसके लिए Capital P ही यूज करो और यह पी क्यू और आर और एस यह जो आपके वेरियेबल होंगे यह आप simple statement जो होती है जो obviously यह सारी premises में compound statement भी होंगी conclusion में भी compound statement होंगी उनके लिए आप यूज करना simple statement के लिए छोटे वेरियेबल आप यूज करना PQRS ठीक है question करेंगे उसमें ज्यादा आपको clarity हो जाएगी तो अब valid है कि नहीं यह find out करने के लिए बचे दो method है आपके the two method ठीक है इन में से कोई भी एक आप यूज कर लो पहला method जो normally हम यूज करते हैं आपकी जितनी भी premises है P1 P2 P3 लेट से तीन premises हैं तीनों का conjunction कर दो ठीक है तीनों का conjunction कर दो और फिर implies यहाँ पर conclusion अगर यह expression जो है आपका solve करने के बाद truth table से solve करने के बाद अगर यह आपका tautology निकलता है यह expression ठीक है if expression is tautology then argument is valid और अब यह सी tautology नहीं निकलता है तो not valid invalid argument ठीक है दूसरा method second method में क्या होगा and I recommend कि आप यही method use करो बड़ दूसरा method कई बार पर काम आ जाता है अगर आपके variables बहुत जाता है और आप comfortable हो दूसरे method के लिए तो दूसरे method में क्या होता है कि आपका यह P1 P2 P3 इसकी आप क्या करते हो कंजंक्शन तो कर नहीं है बट आप अपनी conclusion को जो आपका यह P है इसको पहले कह देते हो कि यह false है कि हमारी conclusion नहीं गलत है ठीक है तो यह आपका P पहले ही false हो गया ठीक है तो आप अपने इस expression को क्या प्रूफ करना है इस expression को आपने प्रूफ करना है कि अगर यह आपका philosophy निकला philosophy मतलब contradiction philosophy या contradiction निकला मतलब सारे के सारे false निकले आपके truth table की value इस expression के तो आपकी यह argument argument is valid ठीक है तुकि आपने उल्टा ले लिया कि मेरी argument पहले ही आपने कह दिया कि मेरी argument गलत है और अगर वह philosophy निकला contradiction निकला आपने पहले बोल दिया गलत है फिर से contradictory निकला आया कि यह तो हर बार सही निकल रही है आपने तो गलत बोल दिया तो आपकी argument valid हो ठीक है इसको बोलते है validity by contradiction और यह आपका traditional method है कि इसे टोके है कि है यह वान मिनेट रिमेनिंग कि आप पूछ सकते हो यह कोशन को डाउट है आपका यह सबसे important question and it's a definite thing कि आपको यह कोशन आएका in the final exam and definitely in the MST as well last वाला रिपीट करना प्लासी वाला अगर सब्सक्राइब करना अगर सब्सक्राइब करना अगर सब्सक्राइब करेंगे कल और मैं भी एक्स्प्रीन कर देता हूँ फलासी और contradiction में क्या होगा आपसे आपका first of all आपने अपनी conclusion प्रिमाइस तो आपने लिए कि मेरी पी वन भी सही है मेरी टी टू भी सही है मेरी पी थ्री भी सही है अगर यह मेरी आर्गिमेंट सारी सही है फिर भी मेरी conclusion गलत आएगी गलत ही आएगी तो यह आपने पहले ही अज्यूम कर लिए मेरी आर्गिमेंट गलत ही होगी और उसको प्रूफ कर दे कर दे अगर contradiction आ गया आपने तो गलत बोला और यहां पर contradiction आ गया तो इसका मतलब आपकी आर्गिमेंट एक्चुल में valid थी सही थी पर आपने इसको गलत मान दिया ठीक है इसको बोलते हैं प्रूफ बाए contradiction और दू